दोस्तों, आज हम एक ऐसे पंजाबी सिंगर की बात करने वाले हैं जिसके गाने अमेरिकी सनबर्न और समर फेस्टिवल्स में भी बजते हुए सुने गए थे। एक छोटे से गांव से इस बंदे ने अभी तो शुरुआत की थी, आसमां तक जाना तो बाकी था, लेकिन अब ये बंदा हमारे बीच में नहीं रहा। बीते दिन इस बंदे को गोलियों से छलनी कर दिया। आप समझ गए होंगे, हम बात कर रहे हैं sidhu moosewala की। जी हाँ, इस वीडियो में sidhu moosewala से जुड़ी हुई तमाम जानकारी आपको देने वाले हैं, यानी कि उनकी बायोग्राफी आपके सामने रख रहे हैं। इसलिए गुजारिश है वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए ये बायोग्राफी शुरुआत करते हैं। तो sidhu moosewala का असल नाम शुभदीप सिंह सिद्धू है। सिद्धू का परिवार अपने गांव के साथ काफ़ी जुड़ाव रखता है और इसी जुड़ाव के चलते शुभदीप सिंह सिद्धू ने अपने नाम के आगे गांव का नाम जोड़ रखा था और अब ये sidhu moosewala के नाम से पूरी दुनिया में फेमस हो चुके थे। सिद्धू का जन्म 11 जून 1993 को मानसा जिले के मूसा गांव में हुआ था। सिद्धू के पिता भोला सिंह सिद्धू सेवानिवृत्त सैनिक रहे हैं और सिद्धू की माता चरण कौर सिद्धू मूसा गांव की सरपंच हैं। sidhu moosewala सिख समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। उनका एक छोटा भाई भी है जिनका नाम गुरप्रीत सिंह सिद्धू है। पेशे से sidhu moosewala पंजाबी लेखक, lyrics writer, Punjabi singer, rapper, actor और अब पंजाब की राजनीति में भी वो आ चुके थे। चलिए, ये मैंने आपको उनके बारे में ऊपरी जानकारी दे दी। अब उनके career की बात कर लेते हैं। तो sidhu moosewala के माता-पिता चाहते थे कि शुभदीप पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बने और पढ़ाई लिखाई पर ज़्यादा ध्यान दे, जैसे कि हर माता-पिता चाहते हैं। पर शुभदीप को बचपन से ही, यानी कि sidhu moosewala को बचपन से ही गाने का शौक था। Government model senior secondary school Mansa से सिद्धू ने पढ़ाई की। स्कूल मानसा से ही सिंगिंग कंपटीशन में भाग लेने के अलावा भी स्कूल में शुभदीप गाना गाने और एक्टिंग करने में काफ़ी खुश रहते थे। सिद्धू गाते भी बहुत प्यारा थे, वहीं से इनका सिंगिंग के प्रति रुझान हो गया। स्कूली शिक्षा पूरी होने के बाद इंजीनियर बनने का सपना लेकर sidhu moosewala Guru Nanak Dev engineering college Ludhiana में चले गए। सिद्धू ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीटेक किया है, पर बिजली के तारों में ना ही सही पर हमारे दिलों में इनके गानों का करंट यकीनन बजता था और बजता रहेगा। वहाँ कॉलेज की फ्रेशर पार्टी से लेकर हर कार्यक्रम फंक्शन में गाना गाकर न केवल अपने साथियों का बल्कि लड़कियों और टीचर्स का भी दिल जीत लिया करते थे। कॉलेज में एक घटना ऐसी घटी थी जिसके चलते sidhu moosewala singer बन गए थे। दरअसल हुआ यूं था कि कॉलेज में sidhu moosewala के गानों की सभी तारीफ करते थे, जिसे देखते हुए उनका मन होता था कि वो किसी म्यूजिक कंपनी के लिए स्टूडियो में गाएं और इसके लिए उन्होंने खूब कोशिश भी की थी। कुछ संगीत लेखक, सॉन्ग राइटर जो होते हैं, ने साफ मना कर दिया था, तो कुछ इतने ज़्यादा रेट बता रहे थे कि sidhu moosewala इतने पैसों का इंतजाम नहीं कर पाते थे। कुछ समय बाद किसी बड़े संगीतकार का फ़ोन आता है, वो उनके गाना गा सकते हैं ऐसा बताया जाता है। ये फ़ोन sidhu moosewala को इतना खुश करता है कि उनको रात भर नींद नहीं आती। अगले दिन वो जाते हैं पर वो संगीतकार उन्हें नहीं मिलते हैं और वो संगीतकार उनको खूब दिनों तक घुमाते हैं, फिर बाद में भी उन्हें ऐसा कहते हैं नहीं मिलते हैं। इस घटना से sidhu moosewala का दिल टूट जाता है और दिल में चिंगारी जल जाती है। अब sidhu moosewala ने ठान लिया था कि वो खुद के गाने लिखेंगे और कहते हैं ना, मान लो तो हार और ठान लो तो जीत, बस यही हुआ। और फिर काफ़ी मुश्किलों का सामना कर जैसे तैसे उन्होंने खुद के गाने लिखना शुरू किया और उन्हें गाया भी सही। सिद्धू कड़ी मेहनत करते हैं, फिर कॉलेज पूरी करके वो कनाडा चले गए। फिर उन्होंने अपना सिंगिंग करियर शुरू किया। लाइसेंस के गाने लिरिक्स लिखकर, जिसे निंजा ने गाया और ये गाना सुपर डुपर हिट रहा। और फिर अपना खुद का जी वैगन गाने के साथ sidhu moosewala छा गए और फिर तो इनका जलवा चलने ही लगा था। अब बात कर लेते हैं sidhu moosewala की नेटवर्थ के बारे में कि उनके पास कितनी कमाई हुई थी। अगर कमाई की बात की जाए तो विभिन्न वेबसाइट के माध्यम से इनकी कमाई का मुख्य जरिया सिंगिंग शोज और एक्टिंग है। sidhu moosewala कमाई के मामले में पंजाबी सिंगर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वालों में से एक है। कुछ वेबसाइट की माने तो 2021 में मूसेवाले की कमाई 110 करोड़ रुपए बताई गई थी। अब इनके कार कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि आखिरकार sidhu moosewala किस तरह की ज़िंदगी जीते थे। तो sidhu moosewala को लग्जरी कार का शौक है। इनके पास काफ़ी कीमती और शानदार कारें थी, है भी सही, जिनमें से Ford Mustang, Range Rover, Mitsubishi, Pajero, Toyota Fortuner और महिंद्रा स्कॉर्पियो के साथ महिंद्रा थार, और महिंद्रा थार में ही उनकी गोलियों से कहीं ना कहीं हत्या कर दी गई। आप सभी को पता है महिंद्रा थार गाड़ी बिल्कुल छलनी हो गई थी। sidhu moosewala के अब लोकप्रिय गानों की बात कर लेते हैं तो जी वैगन लाइसेंस जो है इसके माध्यम से इन्होंने गाया था निंजा ने। लाइफ स्टाइल, बांका, उसके बाद हाईजेक, दुनिया, हथियार, छः फुट दा जट, नार तैयार और नाइन, अ, नौ सौ ग्यारह हैशटैग इट्स जट, सहान वाले, वैली बंदा, इट्स ऑल अबाउट यू, कानपुरी असला, वार्निंग शॉट्स, डॉलर, जट दा मुकाबला, टोचन, जस्ट लिसन, ऊंचिया गल्ला और भी कुछ हैं। अब बात कर लेते हैं कि sidhu moosewala कब कब विवादों में रहे। तो चलिए उनकी पूरी कहानी में आपको समझा देता हूँ वो क्यों विवादों में रहे और कब कब रहे। तो मूसेवाला पर गानों में गन कल्चर को बढ़ावा देने का आरोप लगते रहे हैं। उन्होंने पंजाब चुनाव से पहले 3 दिसंबर 2021 को कांग्रेस ज्वाइन की, मानसा से चुनाव लड़ा और हारने के बाद अपने गीत में गद्दार शब्द के इस्तेमाल को लेकर चर्चा में आए। आम आदमी पार्टी ने उन्हें इस गीत पर घेरा भी था। 2020 में पंजाब पुलिस की शूटिंग रेंज में गोली चलाते मूसेवाला का वीडियो वायरल हुआ। कोरोना लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर उनके खिलाफ केस दर्ज हुआ था। वायरल वीडियो में sidhu moosewala बंदूक दिखा रहे थे। ए के फोर्टी सेवन राइफल के साथ ट्रेनिंग लेते हुए भी दिख रहे थे। वीडियो में एक पुलिस अधिकारी भी दिखा था। इस मामले में डीएसपी हेडक्वार्टर्स को निलंबन किया गया था और 5 पुलिसकर्मियों पर केस दर्ज हुआ था। 2020 में ही पखिया टू गीत की शूटिंग के दौरान युवाओं को भड़काने का उन पर आरोप लगा था। सिद्धू के साथ गायक मनकीरत औलख समेत 5 के खिलाफ केस दर्ज हुआ था। मूसेवाला के संजय दत्त से तुलना करने वाले गीत संजू पर भी सवाल उठे। उनके गीत के बोल थे जट ते वी ओही केस जेहड़ा संजय दत्त ते। इस गाने में अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर को बेज ऑफ ऑनर बताने पर ओलंपियन निशानेबाज अवनीत कौर सिद्धू ने भी उनकी आलोचना की थी। मामले में मूसेवाला के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई थी। मामला पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट तक पहुंच गया था। दिसंबर 2020 में मूसेवाला ने एक और गीत पंजाब रिलीज कर उसमें खालिस्तान समर्थक जरनैल सिंह भिंडरावाले का महिमा मंडन कर विवाद खड़ा कर दिया था। सितंबर 2019 में रिलीज उनके गाने जट्टी जुए ने मोड़ दी बंदूक वर्गी ने सिख इतिहास में विशेष स्थान रखने वाली माई भागो के संबंध में विवाद खड़ा कर दिया था। मूसेवाले ने विवाद के बाद श्री अकाल तख्त के समक्ष पेश होकर माफी भी मांगी थी। मूसेवाला अपने जीवन में सबसे ज़्यादा प्रभावित अमेरिकी रैपर टुपेक शाकुर से रहे हैं, अपना गुरु भी माना करते थे। तो इस तरह से sidhu moosewala की लाइफ रही है। अब अंत में हम बात कर लेते हैं उनके माँ बाप की, उनकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई कुछ यादों की। तो मशहूर पंजाबी सिंगर sidhu moosewala पंचतत्व में विलीन हो गए हैं। मानसा जिले के मूसा गांव स्थित उनके खेत में ही उन्हें मुखाग्नि दी गई। मूसेवाला की अंतिम यात्रा में उनके प्रशंसकों की भारी भीड़ जुटी, जो उनकी एक आखिरी झलक देखना चाहती थी। मूसेवाला के पिता बलकौर सिंह और मां चरण कौर ने अपने स्टार सिंगर बेटे की विदाई देने पहुंचे सैकड़ों प्रशंसकों का हाथ जोड़कर धन्यवाद किया। पिता ने अपनी पगड़ी उतारकर दर्शकों को, प्रशंसकों को शुक्रिया किया। आखिरी बार मां ने जो है बाल संवारे, पिता ने पगड़ी पहनाई। sidhu moosewala का आगामी 11 जून को उनतीसवां बर्थडे था और जून में ही उनकी शादी होनी थी। ताबूत में लिटाए गए बेटे को माँ पिता एकटक निहारते रहे, या देखकर वहां मौजूदा लोगों की आंखें भी भर आई। वैसे भी दोस्तों, पंजाबी एक जिंदा और भावुक कौम है। स्वतंत्र भारत के इतिहास में देश की सीमा को सुरक्षित रखने में सबसे ज़्यादा खून इसी कौम ने बहाया है। क्षुद्र राजनीति, मैं कहता हूँ बिल्कुल हल्की राजनीति या राजनीतिक दलों को अपनी घटिया या स्वार्थ पूर्ति के लिए इनकी भावनाओं से खेलना बंद करना चाहिए। कहते हैं बाप के कंधे पर बेटे का जनाजा सबसे भारी होता है। शहीद sidhu moosewala के बुजुर्ग पिताजी के अब उनको देखिए, अपने जवान बेटे के अंतिम संस्कार ने उन्होंने जांग पर थपकी देकर आसमान को उंगली दिखाकर वही यूनिक डांस मूव दिखाया जो उनके बेटे का ट्रेडमार्क मूव था। शायद मूसेवाला के पिताजी जानते थे या वो जनता से ये कहना चाह रहे थे कि उनका बेटा कहीं नहीं गया है, वो इस देश की मिट्टी में जिंदा रहेगा। यही होता है जुनून, यही होता है पंजाबियत, यही होता है चरित्र। अपने आकाओं की चाटुकारिता में मृतक का चरित्र हरण करने वाले दो कौड़ी के ट्रोलर्स इस पंजाबियत को शायद कभी नहीं समझ पाएंगे, कभी नहीं समझ पाएंगे। तो दोस्तों, ये था sidhu moosewala की ज़िंदगी से जुड़ा हुआ वीडियो। आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। जानकारी ठीक-ठाक लगी हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। नमस्कार।